हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey Marg Darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो विशेष है। विशेष इसलिए है दोस्तों ताकि आज हम बात करेंगे अपने बच्चों के ऊपर। बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं कि बच्चों की बुद्धि ऐसा लग रहा है, ऐसा जान पड़ता है कि बाधित है, किसी ने बाँध रखा है, क्योंकि पहले जो है बच्चा समझदार था, अभी जो है उसको दिक्कतें आने लगेंगी, आने लगी हैं। तो दोस्तों आज जो है विस्तृत जानेंगे एक एक चीज़ कि किस प्रकार जो है बच्चे की जो सामान्य बुद्धि थी, अब वो जो है बच्चा बहुत शरारतें करने, करने लगा है, बड़े लोगों की बातें नहीं सुनता है, ये सारी बातें हम जानेंगे और किस प्रकार जो है बुद्धि को बाधित किया गया है और क्या करके हम इस समस्या से मुक्त हो सकते हैं। तो दोस्तों ये विशेष बातें हैं। और आज जैसे कि बुद्धि के कारक ग्रह जो कहे जाते हैं वो बुधदेव कहे जाते हैं। बुधदेव को मजबूत करने के हम पाँच छः उपाय बताएंगे। और हाँ, अगर आपके बच्चे की बुद्धि सही है, व्यवहार सही है, सब कुछ सही है और पढ़ाई में कहीं ना कहीं वो दिक्कत कर रहा है, कमज़ोर है, तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, उसमें भी निश्चित रूप से लाभ होगा। बड़े लोग हैं जिनका व्यवसाय अच्छा नहीं चल रहा है, कारोबार अच्छा नहीं चल रहा है, तो कारोबार के कारक भी बुध ग्रह को माना जाता है, तो वो लोग भी इस उपाय को कर सकते हैं और निश्चित रूप से दोस्तों बहुत लाभ होगा। जैसा कि आप जानते हैं, मैं हमेशा ही वही चीज़ें चुनिंदा उन चीज़ों को लेके आती हूँ जो आपके लिए बहुत विशेष हो और लाभ करे दोस्तों। तो ऐसी चीज़ों का मैं आज भी एक संग्रह बना करके लाई हूँ। करना यह है दोस्तों कि बस एक एक करके ध्यान से समझिएगा। और हाँ, जो उपाय है जैसे कि पाँच छः सात मैं बताऊंगी, तो उसमें कंफ्यूजन ये होता है कि सारे कर पाएँ, तो अगर सारे ना भी कर पाएँ तो कम से कम तीन चार तो कर ही लीजिएगा, और जो ज़रूरी होगा वो मैं बताऊंगी कि ये आप ज़रूर कर लीजिएगा, इसे ज़रूर कर लीजिएगा। तो इस तरीके से करके दोस्तों हमको करना है। तो अब आप लोग जान गए होंगे कि बुद्धि के कारक तो है ही, व्यवसाय के कारक हैं। तो जिन लोगों ने कई बार जो है दुकान किया, बिजनेस किया और सारी चीज़ें ठप होती जा रही हैं, तो एक बार इस उपाय को आजमा करके देखिएगा। बहुत बहुत ज़्यादा प्रभावशाली ये उपाय है, आप सभी करके देखिएगा। मैं पूरा उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि मैं जानती हूँ कि इन चीज़ों का प्रभाव क्या होता है। और हाँ, जैसे मैं आपके लिए प्रयास कर रही हूँ, एक से बढ़कर एक चीज़ें आपके लिए ले आती हूँ और आपको भगवान की कृपा से उससे लाभ होता है, तो इन चीज़ों का लाभ आप दूसरों को भी पहुंचा सकते हैं। होता है ना कि जब हम किसी के लिए अच्छा करते हैं तो हमारे लिए प्रकृति स्वयं अच्छा देती है। तो दोस्तों कोई परेशान है, पीड़ित है, मत शेयर कीजिए वीडियो, आप कम से कम उसे बता दीजिए, मौखिक रूप से बता दीजिए, क्योंकि किसी को अगर हम कुछ भी लाभ पहुँचा सकें तो ये सौभाग्य की बात है। इसीलिए तो देखिए मैं एक से ये चीज़ें देने में बिल्कुल भी संकोच नहीं करती, तो आप भी ऐसा ज़रूर करिए। और अच्छी लगे वीडियो तो लाइक करिएगा, मन करे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इस पे इसी तरह की आपकी महत्वपूर्ण बातें आपको सुनने को मिलेंगी।
तो चलिए ये हो गई वीडियो के पहले कि क्या करना है क्या नहीं। और जो लोग इस बात को स्किप कर देते हैं वही दिक्कत में पड़ते हैं, फिर बाद में उनके कमेंट होते हैं क्या करें क्या नहीं करें। तो प्लीज़ बहुत मेहनत कर होती है इन वीडियोस को बनाने में, इन चीज़ों को सोचने में, आप लोग भी थोड़ा सा प्रयास कर टाइम निकाल करके आप वीडियो को देख लें। अगर बड़ी होती है तो आप जो है इसको स्किप करिए, लेकिन प्रयास तो यही रहता है कि चीज़ों को बहुत अच्छे से समझाया जाए, इस चक्कर में थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। देखिए पहली चीज़ मैं बताती हूँ, ये रामबाण उपाय अपने आप में है, बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है। बच्चे इसको अपने बच्चों को ज़रूर करिएगा। और जो बच्चे बोल नहीं पाते हैं, जिनकी जो है वाणी सही नहीं है, वो लोग क्या करें कि एक तांबे का कोई बड़ा जग ले लीजिए, लोटा ले लीजिए और उसमें पानी भर के रखिए। उस पानी को आप अपने बच्चे को सुबह बेड से उठते ही जब वो पानी माँगता है तो उसे वही पानी दे। प्रयास करें पूरे दिन आप उसी जग से, मतलब तांबे का जग हो और एक गिलास हो, उसी से पानी दीजिएगा। बहुत आजमाया हुआ ये उपाय है। वैसे तो सूर्य के लिए भी किया जाता है, लेकिन आप ये करके देखिएगा, आप देखेंगे कि बच्चों की जो इस तोतलेपन की समस्या है, बोल नहीं पाना या फिर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो वो लोग ये ज़रूर करें। बड़े लोग भी इस काम को कर सकते हैं। दूसरा कौन सा महत्वपूर्ण उपाय है दोस्तों, तो देखिए अगर आपके बच्चे पढ़ाई में कमज़ोर हैं, समझिए बात को, अगर आपके बच्चे पढ़ाई में कमज़ोर हैं, देखिए एक तो होता है कि प्रकृति है, उनको हम नहीं बदल सकते, लेकिन दूसरी चीज़ वहीं पे होती है कि उनका दिमाग तो बहुत तेज़ है, बहुत साफ है, लेकिन अन्य चीज़ों में अभी कुछ पूछा जाए तो बहुत टन से जवाब आता है, अभी कुछ कहा जाए तो बहुत तार्किक तरीके से बच्चा जवाब देता है, वहीं पे बात जब पढ़ने की हो तो बच्चा गायब। तो ऐसे बच्चों को एक काम करिए, बहुत अच्छा असर पड़ेगा। स्कूल जाने से पहले उसको जो है नहला दीजिए। नहलाने के बाद सूर्य को एक लोटे जल दिलवाइए। जल में आप केवल और केवल रोली डलवा दीजिए। रोली डलवा करके वहाँ खड़े होकर के, अगर बड़ा बच्चा है तो उसे कहिए कि आ, जो गायत्री मंत्र है, सूर्य के सामने खड़े होकर गायत्री मंत्र का जप करें। यदि बच्चा छोटा है, गायत्री मंत्र का जप नहीं कर पाता है, तो आप गायत्री मंत्र का जप न कराएं। आप बस एक काम करिए, ग्यारह बार सूर्य के सामने खड़े होकर के और सूर्य के सामने खड़े होकर के अपनी जो आंखें में आंखों में आंखें यानी कि सूर्य की तरफ देखते हुए आपको अपने बच्चे से हनुमान चालीसा का पाठ कराना है। अगर याद है तो, नहीं याद है तो कोई बात ही नहीं, तब तो आप नहीं कराइए, छोटा बच्चा बहुत है तो हनुमान चालीसा का पाठ कराइए। अपने आप में ये चमत्कारी प्रभावशाली उपाय है। छोटे बड़ा हर कोई इस उपाय को कर सकता है, क्योंकि हनुमान जी के गुरु हैं और वो जो है बहुत तेज, बहुत शीघ्र इस चीज़ का प्रभाव आपको आपके जीवन में देखने को मिलता है। तो ये दूसरा काम ज़रूर कर लीजिएगा। जैसा कि जानते हैं, वाणी के कारक, व्यवसाय के कारक बुध देव को माना जाता है। वैसे तो ये सभी जानते हैं कि बुधवार के दिन कुछ हरी चीज़ें जो है वो हम गौ माता को खिलाएं, क्योंकि गौ माता में मात्र देवी देवता ही नहीं दोस्तों, उसमें जो है नौ ग्रहों का वास भी होता है।
और जब हम गौ माता को संतुष्ट कर देते हैं तो हमारे जीवन से कष्ट, संकट और समस्याएं जाती हैं। तो हरी आ, हरी सब्जियां, हरा चारा आप गौ माता को दीजिए। और एक चीज़ और आपको बता दूं, इन उपायों का असर एक दिन में नहीं होता है, दस दिन में नहीं होता है, और जो होता है ना वो चमत्कारी रूप से होता है। अब मैं इसलिए आपको ये सारी चीज़ें बता रही हूँ कि आप घबरा मत जाइएगा। देखिए, एक चीज़ों की कमी बहुत है आपके अंदर पेशेंस की। दोस्तों, जहाँ भी पेशेंस, धैर्य की कमी आई, वहाँ पे चीज़ें केवल गड़बड़ होती हैं। क्योंकि देखिए, प्रकृति जब हमें कुछ देने वाली होती है ना, उससे पहले बहुत रगड़ती है, बहुत ज़्यादा रगड़ती है, बहुत ज़्यादा हमारी परीक्षाएं लेती हैं। अगर परीक्षाएं नहीं होंगी या फिर प्रकृति ये देखती है कि जब वो आपको कुछ देने वाली है तो आप जो है उसके लायक हैं कि नहीं, तो वो परीक्षा की घड़ी होती है दोस्तों। उस समय अगर हम अपने काम को छोड़कर भाग गए या फिर धैर्य खो दिए तो वो चीज़ें हमसे वंचित रह जाती हैं। तो विश्वास करिए, जो देवी देवता होते हैं या फिर जो हमारे द्वारा किए गए उपाय हैं वो एक एक करके हमारे पास आते हैं, बस समय सही होना चाहिए। तो विश्वास रखना मत भूलिएगा, आप करिएगा और देखिएगा इसका क्या चमत्कार होता है। तो पहली चीज़ ये है, आ, ये मैंने बताया कि आप जो है गौ माता को हरा चारा खिलाइए। हरा चारा कोई भी बुधवार बुधवार खिलाइए। अब अगला और सबसे महत्वपूर्ण उपाय ये है, उसको करिए, आप अपने घर में आराम से कर सकते हैं। इसको करने के लिए एक होना चाहिए आपके पास पीतल का बर्तन। पीतल का बर्तन का मतलब देखिए दोस्तों, ऐसा बर्तन होना चाहिए जिसमें आप नहा सकें। तो ऐसा बर्तन क्या होता है, बाल्टी होती है। खैर, अगर बाल्टी पीतल की है घर में तब तो बहुत अच्छा, नहीं तो पहले के समय में पीतल के बड़े-बड़े भगोने चलते थे, अगर वो भी हो तो आप इस उपाय में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बर्तन पीतल ही होना चाहिए, ठीक है। पीतल का एक बर्तन ले लीजिए, उसमें सामान्य पानी भर लीजिए। पानी में थोड़ा सा घी, थोड़ा सा गाय का घी, मतलब एकदम थोड़ा सा, और उसमें थोड़ा सा कपूर डाल, थोड़ा सा शक्कर, थोड़ी सी, एकदम थोड़ी सी चीनी डाल लीजिए। और ये क्या करना है कि आपको बुधवार को, प्रत्येक बुधवार को करना है कि आप सूर्योदय से एक घंटे के अंदर अंदर आप इस पानी से जो हमने पीतल की बाल्टी में तैयार, इससे आप अगर बच्चे को दिक्कत आ रही है बोलने में तो उसे नहलाएं, आप बड़े लोगों के व्यवसाय में आ रही है तो आप नहाएं। जो लोग वाणी से जुड़ा हुआ काम करते हैं और काम उनका अच्छा नहीं चल रहा है, उनको लग रहा है कि जैसे मैं प्रभावशाली तो हूँ लेकिन लोगों पे इसका असर नहीं पड़ रहा, तो आप सभी ऐसा करिएगा। अब सूर्योदय से एक घंटे का अर्थ ये हो गया दोस्तों कि जो दिन होता है उससे सूर्योदय से एक घंटे जो दिन होता है उस ग्रह के, जैसे मान लीजिए मंगलवार है तो मंगल ग्रह का होरा सूर्योदय से एक घंटे के अंदर अंदर होता है। इसलिए जब भी कोई उपाय करें तो इस तरीके से अगर हम करते हैं तो वो शत प्रतिशत हमें असर देता है, हंड्रेड परसेंट उसका रिजल्ट आता है। तो आप सभी ये करिएगा। और दूसरी चीज़ कि आप ये भी पूछेंगे कि दीदी हम कितने दिन करें। जब हमारे जीवन में ये चीज़ें प्रभावित होने लगे और इसमें कोई बड़ा उपाय तो है नहीं, ये चीज़ें हमारे जीवन में प्रभाव देने लगे तो फिर आप इनको छोड़ सकते हैं, या फिर जब आपको लाभ पूरी तरह से हो जाए तो भी आप इन उपायों को छोड़ सकते हैं। बहुत सारे बच्चों की एक दिक्कत देखती हूँ मैं कि बच्चों के दोस्त नहीं बन पाते, वो मिलते जुलते नहीं है, किसी से घुलते मिलते नहीं है, केवल और केवल माता पिता से बात करते हैं, बाहर में न जाते हैं, न किसी रिश्तेदार से नहीं उनकी बनती है या कुछ भी दिक्कत है, तो आप अपने बच्चों को कहिए कि वो गणेश जी की पूजा करें। छोटा बच्चा है तो आप उनसे कराइए, बड़े बच्चे हैं और उनका कोई दोस्त नहीं बन पाता है, उनसे कोई बात करना पसंद नहीं करता है, तो केवल और केवल गणेश जी की पूजा करिए। ओम गंगणपतये नमः नमः मंत्र का जितना हो सके उतना जप कराइए बच्चों को, क्योंकि गणेश जी को जब आप अपनी तरफ कर लेंगे, यानी जब आप पॉजिटिव कर लेंगे ना, तो आप देखेंगे कि बुध के शुभ परिणाम आपको बिना कुछ कहे सुने ही मिलने लगता है। जैसे कि हम शनि को प्रसन्न करने के लिए क्या बोलते हैं, हनुमान जी की पूजा करिए, ठीक वही कनेक्शन है। तो आप ये काम गणेश जी की पूजा वाला जरूर कर लीजिएगा। अब देखिए कुछ बच्चों के क्या होते हैं कि न बुआ मौसी इन तरह के रिश्तों में बहुत दिक्कत होती है, जो, जो कि बड़े हैं, तो उनको भी ये उपाय करना चाहिए जो मैंने बताया गणेश जी की पूजा वाला। तो इस तरह के रिश्तों के जो कारक ग्रह वो है वो बुध देव हैं, और बुध देव जो है वो आपको बहुत हद तक आराम देने लगते हैं। तो आप इस तरीके से करके दोस्तों ये बुध का उपाय कर लीजिए और देखिए जीवन में क्या चमत्कारी परिवर्तन आता है। और हाँ, मैंने जो वीडियो के पूर्व में बोला है उसको एक बार सुनना मत भूलिएगा। आप लोग वो सारी लाइनें स्किप कर देते हैं और आपको आ जाती है दिक्कत, फिर बाद में चीज़ें आधी अधूरी समझ में आती हैं, तो ये जानना मत भूलिएगा। दोस्तों कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे किसी अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।